तो आज मैं करने जा रही हूँ आप लोग के साथ एक ऐसी नमकीन शेयर जो आप घर पे आराम से महीने भर तक स्टोर कर सकते हैं एयर टाइट कंटेनर में। क्या करेंगे, सबसे पहले हम ना एक कप चना दाल लेंगे, उसको ओवरनाइट सोक करके अच्छे से
एक्सेस वाटर रिमूव कर लेंगे।
हम लोग क्या करेंगे, उसको ना डीप फ्राई होने के लिए डाल देंगे कढ़ाई में। आप यहाँ पे देखो कोई सा भी तेल यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैं आपको ये रिकमेंड करूँगी कि आप ना सरसों के तेल में इसको फ्राई करें, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। जब आप देखोगे ना कि दाल में यहाँ पे बबल्स आने कम हो गए, मतलब आपका ये रेडी हो चुका है, आप इसको निकाल लो, नहीं तो फिर ये ओवर कुक हो जाएगा तो इसका टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा। उसके बाद हम लोग इसमें डालेंगे मूंगफली। मूंगफली को भी बहुत अच्छे से तल लेंगे। आप यहाँ पे कोई सा भी बादाम ले सकते हो, वाइट वाला भी होता है एक और एक ना रेड वाला भी होता है, आप कुछ भी ले सकते हो। उसके बाद यहाँ पे मैंने ना चूड़ा फ्राई कर लिया था। देखो आप चूड़ा बोलते हो, पोहा बोलते हो, जो बोलते हो, उसको फ्राई करके इसको भी निकाल के साइड कर लो। और ना मैं आपको बताती हूँ, आप ना ये बनाओ ना तो इसमें कड़ी लीफ ज़रूर फ्राई करके डालना, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और इन सबको क्या करो, मिक्स कर लो, नमक, काला नमक, रेड चिली पाउडर और ना रोस्टेड ज़ीरा पाउडर के साथ। उसके बाद मैंने इसमें डाला था ना सेव, ये मैंने पहले ही बना के रखा हुआ था सेव, इसको मिक्स कर लो। और ना ये देखो मैं आपको टिप देती हूँ, अगर आप इसमें हाजमोला क्रश करके डालोगे ना तो और अच्छा टेस्ट आएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching, bye.